नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S government exam prep channel. दोस्तों, आज हम लोग डेली करंट अफेयर में चर्चा करेंगे 29 जनवरी 2021 के विभिन्न समाचार पत्रों में से, जो कि आपके आगामी परीक्षा CHSL, combined graduate level, NTPC, intelligence bureau, CPOSI, Delhi police, Bihar SI, UPSI and other state services exam के लिए यह लाभदायक सिद्ध होगी। तो आइए एक एक करके चर्चा करते हैं। आज के राष्ट्रीय मामलों में पहली खबर है first shipment of light machine guns from Israel. दोस्तों, यह जो है महत्वपूर्ण है कि हमारे देश में वर्तमान में चीन से सीमा पर तनाव के बीच भारत की रक्षा पंक्ति को मजबूत करते हुए भारत की हथियारों की आपात खरीद की मुहिम के तहत इजराइल से भारत सेना के लिए 6000 नेगेव लाइट मशीन गन, ये नाम याद रखिएगा, नेगेव लाइट मशीन गन हासिल कर ली गई है। रक्षा मंत्रालय ने फास्ट ट्रैक प्रक्रिया को अपनाते हुए पिछले साल 19 मार्च को भारत ने इजराइल के साथ सोलह हजार चार सौ उन्यासी नेगेव लाइट मशीन गन खरीदने के लिए कितने करोड़ का करार किया था? 800 करोड़ का करार किया था, ताकि सीमा पर चीन और पाकिस्तान के मुकाबले के लिए अग्रिम मोर्चों पर तैनात जवानों की मारक क्षमता बढ़ सके और हमारी रक्षा पंक्ति मजबूत हो सके। दोस्तों, इन मशीन गनों को परखने के लिए कहाँ भेजा गया है इसके लिए टेस्टिंग के लिए? जबलपुर। जबलपुर कहाँ है? मध्य प्रदेश में है, नर्मदा नदी के किनारे बसा हुआ है। यहाँ पर भेड़ाघाट, धुआंधार जलप्रपात भी है दोस्तों, याद रखेंगे। तो इस तरह से इस सौदे की बाकी मशीन गन इसी साल मार्च के अंत में आने की उम्मीद है। दोस्तों, नेगेव जो है सेवन पॉइंट सिक्स टू गुणे five one M M light machine gun युद्ध के लिए एक बेहतरीन हथियार है। मौजूदा समय में दुनिया भर के कई देश इसका इस्तेमाल कर रहे हैं और भारतीय जवान जिन बंदूकों का इस्तेमाल कर रहे हैं उसके मुकाबले एलएमजी सैनिकों के निशाना लगाने के दायरे को बढ़ाने के साथ ही इसे अचूक बनाने का भी काम करेगी। तो यह ध्यान रखेंगे दोस्तों, ये सीधे प्रश्न आ जाएगा कि अभी हाल ही में नेगेव लाइट मशीन गन हमने किस देश से हासिल की, तो वह है इजराइल। अब बढ़ते हैं दोस्तों ई ई पी I C. दोस्तों ई ई पी I C क्या है? तो यहां पर आप देख सकते हैं चुनाव आयोग। चुनाव आयोग ने मतदाताओं के फोटो पहचान पत्र ई ई पी I C के इलेक्ट्रॉनिक संस्करण को रोल आउट किया है। तो दोस्तों, चुनाव आयोग जैसा कि एक स्वतंत्र निकाय है, संवैधानिक संस्थान है, आर्टिकल 324 से लेकर तीन सौ 29 के बीच में भारत का एक चुनाव आयुक्त होगा। तो दोस्तों चुनाव आयोग होगा जिसमें एक मुख्य चुनाव आयुक्त और दो अन्य आयुक्त होते हैं। इनकी जो नियुक्ति है राष्ट्रपति करता है। तो यह देश में चुनाव कराने, वोट, वोटर आईडी बनाने, यह सब परिसीमन आयोग का भी अध्यक्ष होता है। इन सब प्रक्रियाओं में जैसे राष्ट्रीय पार्टियों को चुनाव चिन्ह देना, राष्ट्रीय पार्टियों को मान्यता देना, क्षेत्रीय पार्टियों को मान्यता देना, यह सब कार्य चुनाव आयोग के ही द्वारा किया जाता है। तो दोस्तों इसमें जो महत्वपूर्ण है ये देख रहे हैं चित्र में आप देख सकते हैं। अब इस तरह से इसको कह सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक संस्करण में, यानी इलेक्ट्रॉनिक वर्जन में इसको रोल आउट किया गया है, जिसे आप मोबाइल फ़ोन पर भी आप कलेक्ट कर सकते हैं और व्यक्तिगत कंप्यूटर पर भी इसे आप डाउनलोड किया जा सकता है। तो मतदाता को प्रिंट करने और पहुंचने में समय लगता है और यह विचार है कि दस्तावेज को तेजी से वितरण और आसान पहुंच प्रदान करना है। किसका? चुनाव आयोग का। दोस्तों थोड़ा सा EPIC के बारे में जान लीजिए, ये EPIC है क्या और इस पे इससे क्या लाभ होगा लोगों को, और यह कह सकते हैं कि चुनाव आयोग ने वोटर कार्ड ले जाने की प्रक्रिया को आसान बनाने के लिए एक digital voter ID card launch किया है, इसीलिए इसको EPIC कहते हैं। तो इलेक्ट्रॉनिक रूप में अपने मोबाइल फ़ोन पर अपने वोटर कार्ड को आप ले जा सकेंगे। डिजिटल वोटर आईडी में सभी विवरण शामिल होते हैं, जैसे कि वोटर का नाम, वोटर आईडी नंबर, मतदान केंद्र और मैनुअल वोटर कार्ड के समान अन्य विवरण भी। तो इस तरह से electronic voter ID manual voter ID card से अलग है, क्योंकि यह PDF डॉक्यूमेंट यानी PDF फॉर्म में उपलब्ध है, जिसे पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट कहा जाता है दोस्तों, जिसे मोबाइल या कंप्यूटर में हम डाउनलोड कर सकते हैं। सॉफ्ट कॉपी में एक क्यूआर कोड भी होता है जो मतदाता के नामांकन विवरण जैसे नाम और जन्मतिथि और पते को ले जाएगा। इसके अलावा यह दीक्षा मतदाता पहचान पत्र को मुद्रित करने और वितरित करने में चुनाव आयोग को बहुत अधिक लागत से बचाएगा भी। और सूचना स्रोतों से नए के अनुसार डिजिटल मतदाता कार्ड अगले साल विधानसभा चुनाव के अगले सेट से पहले विचार के लिए आ सकते हैं। हालांकि पश्चिम बंगाल, असम, केरल, तमिलनाडु और पुदुचेरी में 2021 में चुनाव होने हैं, तो शुरुआत में मतदान करेंगे। इसका फुल फॉर्म क्या होगा? Elector photo identity card EPIC। ध्यान रखेंगे दोस्तों, तो यह भी महत्वपूर्ण है। अब बढ़ते हैं Ram temple tableau of Uttar Pradesh on Republic Day wins first prize. दोस्तों यहाँ पर चित्र देख सकते हैं, इस बार झांकी उत्तर प्रदेश की तरफ से राम मंदिर की झांकी पेश की गई और इसका जो विषय था ये ध्यान रखिएगा, अयोध्या, उत्तर प्रदेश की सांस्कृतिक विरासत। तो दोस्तों अयोध्या सरयू नदी के किनारे बसा हुआ है, याद रखेंगे। तो प्राचीन पवित्र शहर अयोध्या की सांस्कृतिक विरासत, राम मंदिर की प्रतिकृति, दीपोत्सव की झलक और रामायण महाकाव्य की विभिन्न कहानियों को झांकी में दर्शाया गया। तो इसलिए इसका जो प्रथम पुरस्कार है इस बार का, वह राम मंदिर की झांकी यानी उत्तर प्रदेश की राम मंदिर की झांकी को मिला है। इसी तरह से दूसरा पुरस्कार जो मिला है त्रिपुरा झांकी को गणतंत्र दिवस परेड के तहत। और तीसरा जो है उत्तराखंड की झांकी देवभूमि, देवों की भूमि को राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के बीच तीसरा स्थान पर रखा गया है। केंद्रीय लोक निर्माण विभाग जिसे सीपीडब्ल्यूडी कहते हैं, सेंट्रल पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट की जो झांकी की जो थीम है, अमर जवान के साथ सशस्त्र बलों के गिरे हुए नायकों को श्रद्धांजलि देने के लिए एक विशेष पुरस्कार दिया गया है। अब बढ़ते हैं अंतर्राष्ट्रीय मामलों में। US Biden administration pauses weapon sales to Saudi Arabia and UAE including F thirty five fighters. दोस्तों, अमेरिकी जो नवनियुक्त राष्ट्रपति हैं, कौन से राष्ट्रपति हैं? छियालीसवें प्रेसिडेंट हैं जोसेफ बाइडेन ने बहुत ही महत्वपूर्ण निर्णय लेते हुए सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात के अरबों डॉलर के हथियारों की बिक्री पर रोक लगा दी है, जो कि डोनाल्ड ट्रंप के खास रहे सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात। तो यह दोनों काफी महत्वपूर्ण रहे हैं। तो अमेरिका ने ऐलान किया है कि वह ट्रंप के हथियारों सौदों की व्यापक समीक्षा कर रहा है। वहीं अमेरिका के नए विदेश मंत्री, कल ही चर्चा किया था, एंटनी ब्लिंकन ने इसकी पुष्टि की है और कहा है कि नए प्रशासन के लिए यह प्रतीकात्मक कदम है। इस समझौते में यूएई के साथ अमेरिका के सबसे घातक एफ थर्टी फाइव फाइटर जेट की भी डील शामिल है। तो दोस्तों, अमेरिकी विदेश मंत्री ने कहा कि लंबित हथियार समझौते समीक्षा के अधीन हैं और नए प्रशासन की शुरुआत के लिए प्रतीकात्मक हैं। तो इस तरह से विचार किया जा सकता है, आगे भी इसको देख सकते हैं, विदेश नीति को आगे बढ़ाया जा सकता है। तो इस तरह से ट्रंप प्रशासन के अरबों डॉलर के हथियारों की डील करने के बाद अब बाइडेन ने इनकी समीक्षा करने से अमेरिका की नीतियों में बड़े बदलाव के संकेत को माना जा रहा है दोस्तों। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि बाइडेन प्रशासन ने सऊदी अरब को अत्यंत घातक हथियार और यूएई को एफ थर्टी फाइव विमान देने पर अल्पकालिक बैन लगा दिया है। अमेरिका ने संयुक्त अरब अमीरात को एक लाख तिहत्तर हजार करोड़ से ज्यादा के हथियारों की डील की मंजूरी दी थी और इस डील के जरिए अमेरिका को अपने स्टेट ऑफ आर्ट माने जाने वाले स्टील्थ लड़ाकू विमान एफ थर्टी फाइव और M Q nine Reaper drone को यूएई को दिया जाना था। किसको? यूनाइटेड अरब अमीरात को। तो इस तरह से अमेरिका के तत्कालीन विदेश मंत्री माइक पॉम्पियो ने कहा था उस समय, अब तो ब्लिंकन साहब हैं, तेईस अरब डॉलर से ज्यादा कीमत वाली इस डील में कई उन्नत हथियार प्रणालियों को संयुक्त अरब अमीरात को दिया जाएगा, लेकिन इन दोनों देशों पर रोक लगा दी गई है दोस्तों। अब बढ़ते हैं, थोड़ा सा जान लीजिए सऊदी अरब कहाँ है? गल्फ देश और यूनाइटेड अरब अमीरात, तो मानचित्र के आधार पर देख सकते हैं। इधर देख रहे हैं ना, फारस की खाड़ी है, यह कतर है, इसकी राजधानी दोहा है। और ये देख रहे हैं ना रेड जो डॉट डॉट है, यह ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से गल्फ देशों में जो बात की जाए कौन कौन से देश से गुजरती है, तो यह है सऊदी अरब और यूनाइटेड अमीरात, और इसके साथ साथ यहाँ देख रहे हैं ना ओमान, ओमान की राजधानी क्या है? मस्कट है। तो इन तीन देशों से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर गुजरता है। दोस्तों यहाँ मदीना, यह बहुत ही पवित्र स्थल है, जेद्दा, मक्का, यहाँ लोग जाते हैं। और सऊदी अरब पेट्रोलियम उत्पादक प्रमुख देश में से एक है, सबसे अधिक रिजर्व यहाँ पर है। यहाँ अल नफद डेजर्ट है और रूबल खाली डेजर्ट दोस्तों, उत्तर में अल नफद डेजर्ट और दक्षिण में रूबल खाली डेजर्ट है और इसकी राजधानी रियाद है। इसी तरह से यूनाइटेड अरब अमीरात में इसकी राजधानी अबू धाबी है, शारजाह है। यहाँ पर देख रहे हैं ना स्टेट ऑफ हरमुज, तो हरमुज जल संधि याद रखना ये ओमान है। अक्सर लोग गलतियां कर जाते हैं, इसे यूनाइटेड अरब अमीरात समझ लेते हैं। तो स्टेट ऑफ हरमुज ईरान और ओमान को अलग करता है और फारस की खाड़ी तथा यहाँ पर आप देख रहे हैं ना हिंद महासागर का ही भाग है, तो इस तरह से ओमान की खाड़ी को जोड़ता है। इसी तरह से यहाँ पर भी देख सकते हैं ये यमन है, इसकी राजधानी साना है और यहाँ पर बाबेल मंडेब जल संधि है दोस्तों, इसे आंसुओं का द्वार कहा जाता है, जो लाल सागर और अदन की खाड़ी को जोड़ती है और अलग किसको कर रही है? यमन और जिबूती को। इधर अफ्रीका महाद्वीप शुरू हो जाता है और जिबूती की राजधानी है जिबूती सिटी। यहीं पर ऊपर देख रहे हैं इरिट्रिया देश है, इसकी राजधानी अस्मारा है। इथोपिया देश है, इसकी राजधानी आदिस अबाबा है। दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं यमन के इस पहाड़ी क्षेत्रों में इधर भी मरुस्थलीय भाग है, तो यहाँ पर यमन में मोका काफ़ी पाई जाती है, याद रखना। तो इसी के जो यहाँ पर समुद्र की लहरों से टकरा कर यहाँ फुहार जो उत्पन्न होती है, तो इसी से जो है यहाँ कॉफ़ी का उत्पादन किया जाता है। अब बढ़ते हैं दोस्तों New Zealand tops Covid 19 performance ranking. दोस्तों ऑस्ट्रेलिया में स्थित लोवी इंस्टीट्यूट द्वारा जारी किया गया है कोरोना वायरस प्रदर्शन सूचकांक, और यह कितने देशों में, ये भी ध्यान रखना, अट्ठानवे देशों में किया गया है प्रयोग। और इसमें जो है याद रखिएगा भारत का छियासीवां स्थान है, जबकि अमेरिका 94 रैंक पर है। और इसमें सबसे लास्ट रैंक पर ब्राजील सूचकांक है, ब्राजील सबसे लास्ट यानी 98 रैंक पर है। तो कोविड प्रतिक्रिया पर सार्वजनिक रूप से उपलब्ध और तुलनीय आंकड़ों के आधार पर देशों को स्थान दिया गया है। The Lowy Institute Sydney, Australia में सिडनी शहर है ना, मैंने बताया था ना ऑस्ट्रेलिया के शहरों को B S C M A पीएचडी, ऐसे याद रखना। Brisbane, Sydney, Canberra, Melbourne, Adelaide, Perth, Hobart और डार्विन, ये महत्वपूर्ण शहर हैं। तो सिडनी में यह अवस्थित है, अंतर्राष्ट्रीय नीति थिंक टैंक है। सूचकांक में New Zealand, Vietnam, Taiwan, Thailand, Cyprus, यानी पहले स्थान पर न्यूजीलैंड, दूसरे पे वियतनाम, तीसरे पे ताइवान, चौथे पे थाईलैंड और पांचवें पे साइप्रस है। साइप्रस की राजधानी दोस्तों निकोसिया है। थाईलैंड की बैंकॉक है जो कि चाओ फ्राया नदी के किनारे बसा है। ताइवान की ताइपे है और वियतनाम की हनोई है। न्यूजीलैंड की वेलिंगटन है दोस्तों राजधानी। इस तरह से श्रीलंका दक्षिण एशिया में दसवें स्थान पर है, जबकि मालदीव 25 रैंक पर है, 69वें स्थान पर नेपाल है और बांग्लादेश चौरासीवें स्थान पर है। तो इस तरह से सार्वजनिक रूप से उपलब्ध डेटा की कमी के कारण चीन को इस सूची से बाहर रखा गया था। अब बढ़ते हैं समाचारों में विभिन्न राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय व्यक्तित्व में। आज हम बात करेंगे, यहाँ पर दो पिक्चर दिख रहा है। यह हमारे राजनयिक हैं, आईएफएस यानी इंडियन फॉरेन सर्विसेज से संबंधित हैं। तो यह देख रहे हैं नीचे इनका नाम दिख रहा है, तो Ajit Vinayak Gupte appointed as Indian ambassador to Egypt, कहाँ? मिस्र का। और शुभदर्शिनी त्रिपाठी कजाकिस्तान की, इनको राजदूत नियुक्त किया गया है। तो दोस्तों अजीत विनायक गुप्ते को अरब गणराज्य मिस्र के लिए भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। 94 बैच के आईएफएस अधिकारी शुभदर्शिनी त्रिपाठी को कजाकिस्तान गणराज्य के में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। अभी वह उप महानिदेशक भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद के पद पर हैं। अजीत गुप्ते ने इंडियन फॉरेन सर्विस में अपनी सेवा 1991 में शुरू की थी। उन्होंने चीन की मैंदारिन भाषा है, याद रखिए सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा में की पढ़ाई की है। वह चीन के मामलों के जानकार भी हैं दोस्तों। और ध्यान रखेंगे कि 1995-98 के बीच वह चीन में भारत के अंडर सेक्रेटरी रह चुके हैं। 1998 और 2000 तक वह हांगकांग और 2000 2004 तक बीजिंग में तैनात रह चुके हैं। इसके अलावा गुप्ते बांग्लादेश में 2004-8 तक बतौर राजनयिक तैनात रह चुके हैं। यह वह फर्स्ट यहाँ पर फर्स्ट सेक्रेटरी थे दोस्तों। तो 2010 से 14 तक गुप्ते ने बर्लिन जर्मनी में भारतीय दूतावास में तैनात थे। यहाँ वे डिप्टी चीफ ऑफ मिशन में थे, यह ध्यान रखेंगे। और थोड़ा सा इजिप्ट भी देख लीजिए। मिस्र देश है, इसकी राजधानी कायरो है दोस्तों। यहाँ से भी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर गुजरती है। यह नासिर लेक है, बहुत ही महत्वपूर्ण। यहीं पर देखिए अस्वान बांध है, नील नदी जो विश्व की सबसे लंबी नदी है। सूडान में ही दोनों नीली नील और जो है सफेद नील मिलती हैं कहाँ? खार्तूम में, सूडान की राजधानी खार्तूम में मिलती हैं। और ये आगे बढ़ते हुए इसे मिस्र का वरदान कहा जाता है दोस्तों। और ये देख रहे हैं ना, कायरो मिस्र की कैपिटल है। यह जो है इसी नदी के किनारे, नील नदी के किनारे बसा है और भूमध्य सागर में यह जाकर के गिर जाती है, नील नदी का डेल्टा बनाती है दोस्तों, यह ध्यान रखेंगे। और यहीं पर कजाकिस्तान है दोस्तों, यह देख सकते हैं कजाकिस्तान, इधर रशिया इसको स्पर्श कर रहा है और इधर चाइना भी स्पर्श कर रहा है, किर्गिस्तान भी कर रहा है, उज्बेकिस्तान भी कर रहा है। और ये कैस्पियन सागर विश्व की सबसे बड़ी झील है, तीन लाख इकहत्तर हजार वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैली हुई है। वर्ल्ड लार्जेस्ट सैलाइन लेक है, लार्जेस्ट याद रखना, वर्ल्ड सैलाइन लेक बात की जाए तो टर्की में है, वॉन लेक है, लेकिन यह विश्व की सबसे बड़ी है खारे पानी की झील। इसे यहाँ देख रहे हैं ना, आर ए के I T, यानी पांच देश स्पर्श करते हैं, रूस, अजरबैजान, कजाकिस्तान, ईरान और तुर्कमेनिस्तान। और इस तरह से कजाकिस्तान देख रहे हैं कैस्पियन सागर को भी स्पर्श कर रहा है, रूस को भी कर रहा है और उज्बेकिस्तान को भी कर रहा है। और उज्बेकिस्तान के साथ साथ देख रहे हैं तुर्कमेनिस्तान को भी कर रहा है, इसकी राजधानी अशखाबाद है, उज्बेकिस्तान की ताशकंद है, तजाकिस्तान की दुशांबे है, लेकिन ये स्पर्श नहीं कर रहा है। किर्गिस्तान कर रहा है, इसकी राजधानी बिश्केक है दोस्तों, याद हो जाएगा। और यहीं पर यह देख रहे हैं ना कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना, और दोस्तों अब अस्ताना बदल गई है, नजर बाद बे, बे हो गई है, ये ध्यान रखना नजर सुल्तान हो गई है। और ये अरल सागर झील देखिए, यह, यह भी पूछा गया है कई बार एग्जाम में आपके कि अरल सागर झील किन दो देशों को स्पर्श करती है या किन देशों के मध्य स्थित है, तो कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान के मध्य स्थित है। अब बढ़ते हैं दोस्तों बैंकिंग और वित्त संबंधी समाचारों में। Bharti Airtel has become the first telecom company in the country to perform 5G live. दोस्तों यह भारती एयरटेल ने एक नया कीर्तिमान स्थापित किया है, यानी पहली कंपनी बन गई है, देश की पहली दूरसंचार कंपनी इस तरह की सर्विस सेवा बना करने वाली, यानी टेलीकॉम कंपनी भारती एयरटेल ने एक ने एक भारत में 5G रेडी नेटवर्क का ऐलान किया है। कंपनी ने हैदराबाद में कमर्शियल नेटवर्क पर 5G लाइव सर्विस का सफलतापूर्वक प्रदर्शन किया है। तो इस तरह से यह देश की पहली कंपनी बन गई है। एयरटेल ने ऐसा अपने मौजूदा लिबरलाइज्ड स्पेक्ट्रम को 1800 मेगाहर्ट्ज में एनएसए नेटवर्क तकनीक के माध्यम से किया है। हालांकि 5G का पूरा अनुभव ग्राहकों के लिए तब उपलब्ध होगा जब पर्याप्त स्पेक्ट्रम उपलब्ध होगा और सरकार की मंजूरी मिल जाएगी। भारती एयरटेल के एमडी और सीईओ गोपाल विट्ठल हैं दोस्तों। थोड़ा सा 5G के बारे में जान लीजिए। 5G क्या है? तो यह पांचवी जनरेशन, जी मतलब जनरेशन है। यह 4G के मुकाबले 100 गुना अधिक तेजी से कार्य करेगा दोस्तों। तो यह जो है याद रखिएगा कि 5G टेक्नोलॉजी का जो आधार है पांच तकनीकों पर बना हुआ है। वह कौन-कौन सी है? पहली है, इसको कहेंगे मिलीमीटर वेव। क्या कहेंगे? Millimetre wave. दूसरे को क्या कहेंगे? छोटे सेल्स कहेंगे, छोटे सेल्स। तीसरा है मैक्सिमम एम I M O और चौथा है बीम फार्मिंग, याद रखिएगा बीम फार्मिंग। और पांचवा है फुल डुप्लेक्स, क्या कहेंगे इसको, डुप्लेक्स। तो इसमें जैसे कि ये जो तकनीक है, इसमें जैसे मिलीमीटर वेव 5G, तो मिलीमीटर वेव 5G बहुत सारा डेटा एक्वायर करता है, जो एक जीबी प्रति सेकंड की स्पीड से डेटा ट्रांसफर को संभव बनाता है। ऐसी तकनीक फिलहाल अमेरिका में वेरिजान और ए टी एंड टी जैसे टेलीकॉम ऑपरेटर इस्तेमाल कर रहे हैं। और स्पीड सेल्स क्या है दोस्तों, तो यह 5G टेक्निक का या 5G टेक्नोलॉजी का दूसरा आधार स्पीड सेल्स है। मिलीमीटर वेव में रेंज के साथ दिक्कत है जिसकी भरपाई स्पीड सेल्स करता है। चूंकि एम एम वेव रुकावटों में काम नहीं कर सकता, इसलिए मेन सेल टावर से सिग्नल रिले करने के लिए पूरे क्षेत्र में बड़ी संख्या में मिनी सेल्स टावर्स लगाए जाते हैं। और दोस्तों मैक्सिमम एम I M O क्या है, मैक्सिमम एम I M O, इसका मतलब क्या हुआ, एम मतलब multiple input and multiple output. ध्यान रखेंगे दोस्तों। तो 5G टेक्नोलॉजी का जो यह तीसरा आधार है मैक्सिमम एम आई ओ, यानी multiple input and multiple output technology. तो इस तकनीक का इस्तेमाल कर ट्रैफिक को मैनेज करने के लिए बड़े सेल्स टावर का इस्तेमाल किया जाता है। और एक रेगुलर सेल टावर को जिसमें 4G नेटवर्क मिलता है वह 12 एंटीना के साथ आता है, उस क्षेत्र में सेलुलर ट्रैफिक को हैंडल करता है। तो इस तरह से multiple input multiple output 100 antenna को एक साथ सपोर्ट कर सकता है, जो अधिक ट्रैफिक रहने पर टावर की क्षमता को बढ़ाता है। और बीम फार्मिंग क्या है दोस्तों, चौथा जो इसका आधार है, यह एक ऐसी तकनीक है जो लगातार फ्रिक्वेंसी की कई सारे सोर्सेस को मॉनिटर कर सकती है और एक सिग्नल के ब्लॉक रहने पर दूसरे मजबूत और अधिक स्पीड वाले टावर पर स्विच करती है। और दोस्तों पांचवा है फुल डुप्लेक्स। तो फुल डुप्लेक्स एक ऐसी तकनीक है जो एक समान फ्रीक्वेंसी बैंड के साथ एक डाटा को ट्रांसमिट और रिसीव करने में मदद करता है। लैंडलाइन टेलीफोन और शॉर्ट वेव रेडियो में इस तरह की तकनीक का इस्तेमाल होता है। यह टू वे स्ट्रीट की तरह होता है जो दोनों तरफ से समान ट्रैफिक भेजता है। अब बढ़ते हैं पुस्तकें और पुरस्कारों में। Meghalaya wins national award for best electoral practices 2020। दोस्तों मुख्य निर्वाचन अधिकारी, आज चुनाव आयोग से दूसरी खबर है, मुख्य निर्वाचन अधिकारी कार्यालय मेघालय को राष्ट्रीय सर्वश्रेष्ठ चुनावी अभ्यास पुरस्कार 2000 में भारतीय निर्वाचन आयोग द्वारा चुनाव में सूचना प्रौद्योगिकी अनुप्रयोगों के लिए एक विशेष पुरस्कार के लिए चुना गया है। यानी मेघालय ने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का बहुत ही बेहतर प्रयोग किया, जिसके कारण उन्हें यह विशेष पुरस्कार दिया गया। तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी हैं मेघालय के सीईओ यानी चुनाव आयुक्त जो हैं एफ आर खारकोंगर को नई दिल्ली में आयोजित राष्ट्रीय मतदाता दिवस पुरस्कार समारोह में वर्चुअल रूप से पुरस्कार दिया। और अबाउट द अवार्ड, इस अवार्ड के बारे में जान लीजिए। यह पुरस्कार सीईओ के कार्यालय द्वारा यानी मुख्य चुनाव आयोग के कार्यालय द्वारा संपूर्ण नामांकन प्रक्रिया में Enrolment to election E to E प्रक्रिया में निरंतर और सुसंगत आईटी अनुप्रयोग प्रयासों को पहचानता है और सभी श्रेणियों के मतदाताओं, दोनों सामान्य और विकलांग व्यक्ति के लाभ के लिए प्रौद्योगिकी का लाभ उठाने के लिए है। और ईसीआई लगातार चुनाव की गैर चुनावी अवधि जैसे मतदाता पोर्टल, मतदाता हेल्पलाइन ऐप, एसएमएस 1950 हेल्पलाइन, राजनीतिक पार्टी पंजीकरण, ऑनलाइन ट्रैकिंग को कवर करने की तकनीक का उपयोग कर रहा है। तो यह ध्यान रखेंगे दोस्तों। अब बढ़ते हैं खेल समाचारों में। AFC women Asian cup in India to be held from January to twenty two Feb six next year, यानी 2022 में हम लोग मेजबानी कर रहे हैं एशिया महिला कप फुटबॉल की। तो भारत अगले साल यानी 2022 में महिला एशिया कप की मेजबानी करेगा। यह टूर्नामेंट 20 जनवरी से 6 फरवरी के बीच खेला जाएगा। इस टूर्नामेंट में 12 टीमें भाग लेंगी। इसको चार समूहों में बांटा जाएगा और 18 दिन के भीतर 25 मैच खेले जाएंगे। आठ टीमें क्वार्टर फाइनल में प्रवेश करेंगी, जबकि पिछले सत्र में सिर्फ आठ टीमें ही भाग ली थी। तो यह टूर्नामेंट 2023 फीफा महिला विश्व कप का क्वालिफिकेशन टूर्नामेंट भी होगा। महिला विश्व कप में 32 टीमें भाग लेंगी, जिसमें सह मेजबान ऑस्ट्रेलिया के साथ रिकॉर्ड पांच एशियाई टीमें होंगी। यानी एएफसी महिला एशिया कप 2022 के क्वालिफायर 13 से 25 सितंबर के बीच होंगे और पिछले सत्र की तीन सर्वोच्च रैंकिंग वाली टीमों जापान, ऑस्ट्रेलिया और चीन के अलावा भारत को मेजबान होने के नाते स्वतः प्रवेश मिला है। तो ये भी खबर याद रखिएगा, सीधे पूछ लेगा कि एशिया वुमेन कप फुटबॉल कहाँ होगा। अगला साल फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप भी भारत में होगा, क्योंकि 2020 में होने वाला टूर्नामेंट कोरोना महामारी के कारण रद्द हो गया था। तो ये भी ध्यान रखिएगा पॉइंट। अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के अध्यक्ष कौन है? प्रफुल्ल पटेल हैं। उन्होंने कहा एएफसी महिला एशिया कप से सत्र की शुरुआत होगी और यह भारतीय महिला फुटबॉल के लिए महत्वपूर्ण वर्ष होगा, क्योंकि भारत में दो बड़े टूर्नामेंट होंगे। कौन कौन से? एक अंडर 17 महिला विश्व कप और एशिया महिला कप होगा, फुटबॉल कप, ध्यान रखेंगे। और एशिया जो ए एफ सी क्या है? एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन, इसके प्रेसिडेंट कौन है? सलमान बिन इब्राहिम अल खलीफा। इसका जो हेडक्वार्टर है कुआलालंपुर, मलेशिया की कैपिटल है। दोस्तों इसकी स्थापना 1954 मनीला में हुआ था। कहाँ? फिलीपींस की यह कैपिटल है दोस्तों। यहीं इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट भी है और यह मूल संगठन फीफा का है और इसके महासचिव हैं डाटोस, इसको ठीक कर लीजिएगा, डाटोस विंडसर जॉन है, ये ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं, let us talk about some important fact. दोस्तों जैसा कि आपको पता है बजट की उल्टी गिनती शुरू हो गई है।
बजट आने वाला है, हम लोगों को ढेर सारी आशाएं रहती हैं बजट से, तो आज हमने बजट से संबंधित प्रमुख तथ्यों को लिया है। तो संविधान के अनुच्छेद यानी आर्टिकल 112 में यूनियन बजट का उल्लेख है वार्षिक वित्तीय विवरण के रूप में दोस्तों। और दोस्तों याद रखेंगे कि बजट शब्द वास्तव में लैटिन शब्द बुल्गा से लिया गया है और बुल्गा का अर्थ होता है चमड़े का थैला। इसके बाद यह फ्रांस की भाषा में इसे बाउगेट बना। इसके बाद थोड़े से अपभ्रंश के बाद अंग्रेजी में यह बोगेट या बोजेट बना और बाद में यह बजट बन गया। दोस्तों भारत में पहला बजट ईस्ट इंडिया कंपनी के जेम्स विल्सन, दोस्तों भारत भारतीय बजट की व्यवस्था का जनक कहा जाता है इनको, किनको? जेम्स विल्सन को। कब किया था? 1860 में, ध्यान रखेंगे दोस्तों। और भारत में अप्रैल, ध्यान रखेंगे, भारत में 1 अप्रैल 31 मार्च तक चलने वाले वित्त वर्ष की शुरुआत 1867 में हुई थी। इससे पहले 1 मई से 30 अप्रैल तक वित्त वर्ष होता था। और स्वतंत्र भारत का पहला बजट वित्त मंत्री आर के षणमुगम चेट्टी ने 26 नवंबर 1947 को पेश किया था दोस्तों। यह भी पॉइंट बहुत ही बार आया है परीक्षा में। इसके साथ ही याद रखना कि अंतरिम बजट, एंट्रीम बजट का प्रयोग पहली बार आर षणमुगम चेट्टी के द्वारा 1948 और 49 के बजट भाषण में किया गया था। इसके बाद छोटी अवधि के बजट के लिए अंतरिम बजट शब्द का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों गणतंत्र भारत का, यानी भारत हमारा रिपब्लिक कब बना था? 26 जनवरी 1950 को बना था कि नहीं? तो गणतंत्र भारत का पहला बजट पेश करने वाले 28 फरवरी 1950 को जॉन मथाई थे वित्त मंत्री, यह ध्यान रखेंगे दोस्तों। इसी तरह से साल 1958-59 में देश के तत्कालीन प्रधानमंत्री और प्रथम प्रधानमंत्री भी यही थे, जवाहरलाल नेहरू ने बजट पेश किया और यूनियन बजट पेश करने वाले वो देश के पहले प्रधानमंत्री बने। नेहरू के बाद उनकी बेटी इंदिरा गांधी, राजीव गांधी ने भी प्रधानमंत्री रहते हुए बजट पेश किया है। दोस्तों भारत की पहली महिला वित्त मंत्री के रूप में इंदिरा गांधी ने 1970 में आम बजट पेश किया था। उस समय वे देश की प्रधानमंत्री भी थी। तो भारत के इतिहास में वे इकलौती महिला हैं जिन्होंने आम बजट पेश किया था। लेकिन निर्मला सीतारमण देश की पहली महिला वित्त मंत्री बन गई हैं और उन्होंने भी बजट पेश किया, यह ध्यान रखेंगे दोस्तों। अब दूसरा जो महत्वपूर्ण है कि भारत में सबसे अधिक बार बजट पेश करने का रिकॉर्ड जो है वित्त मंत्री मोरारजी देसाई। दोस्तों मोरारजी देसाई बहुत चर्चित हुआ करते थे, बहुत चर्चित नाम है, पहले गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री थे। और दोस्तों यह 10 बार बजट पेश किए हैं, 6 बार वित्त मंत्री, 4 बार उप प्रधानमंत्री रह करके, ये ध्यान रखेंगे, और 2 बार उन्होंने विशेष, इस तरह से 12 बार किया है। याद रखना अपने बर्थडे के दिन वह 64 और 68 में अपने जन्मदिन के अवसर पर जो है 29 फरवरी को बजट पेश किया था।
तो यह ध्यान रखेंगे दोस्तों। और यह उनका जन्मदिन भी 29 फरवरी को ही आता है, यह महत्वपूर्ण बिंदु है। आर वेंकटरमन ये भी राष्ट्रपति हैं और प्रणब मुखर्जी। और दोस्तों मोरारजी देसाई एक ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें भारत और पाकिस्तान दोनों का सर्वोच्च सम्मान प्राप्त है, यानी भारत रत्न और निशाने पाकिस्तान मोरारजी देसाई को मिल चुका है। आर वेंकटरमन और प्रणब मुखर्जी भारत के ऐसे दो वित्त मंत्री रहे हैं जिन्होंने बाद में भारत के राष्ट्रपति के रूप में भी काम किया। और दोस्तों प्रणब मुखर्जी ने सात बार बजट पेश किया था। भारत में पहली बार कारपोरेट टैक्स की शुरुआत 1987 के बजट में राजीव गांधी के द्वारा की गई थी। और दोस्तों जनवरी की शुरुआत से ही मीडिया को वित्त मंत्रालय से दूर कर दिया जाता है ताकि कोई भी बजट संबंधी खबर मीडिया में लीक ना कर सके। इस दौरान वित्त मंत्रालय को पूरी सुरक्षा की जिम्मेदारी आईबी के पास रहती है, ये भी फैक्ट याद रखेंगे। अब महत्वपूर्ण बिंदु है कि साल 2000 तक शाम पाँच बजे ही बजट पेश किया जाता था, लेकिन वित्त मंत्री यशवंत सिन्हा यानी अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार थी, 2001 में बजट पेश करने के समय में बदलाव कर इसे सुबह 11 बजे कर दिया गया। उस समय से हर बार 11 बजे ही बजट पेश किया जाता है। शाम 5 बजे बजट पेश करने की परंपरा की शुरुआत सर बेसिल ब्लैकेट द्वारा 1924 में शुरू की गई थी दोस्तों। और साल 2017 से इसे 1 फरवरी, पहले 28-29 फरवरी को होता था, यह 1 फरवरी या फरवरी के पहले कामकाजी दिन पेश किया जाने लगा। साल 2017 के बजट से ही केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार ने रेल बजट को आम बजट के साथ ही समायोजित कर दिया, नहीं पहले रेल बजट अलग से पेश किया जाता था। तो ये सारे रहे संबंधित महत्वपूर्ण फैक्ट बजट से संबंधित। अब बढ़ते हैं दोस्तों आप लोगों के सेक्शन में। आज आप लोगों ने कल का उत्तर बहुत ही अच्छा दिया, लगभग सभी लोगों ने सही उत्तर दिया। इसका मतलब है कि आप लोगों ने ठीक से न्यूज को सुना और उत्तर दिया। आज उत्तर देने वालों में जो लोग हैं, मैं एक एक करके नाम ले रहा हूं। बहात यूनिश, मोनी गुप्ता, जितेंद्र कुमार, रुपिंदर कौर, स्टडी प्लस, शिवाजी गारे, दीप्ति वर्मा, सौरभ दत्ता, नरेश सिहाग, सौरभ चौधरी, विश्वजीत कुशवाहा, अन्नू कुमारी, मदी वलप्पा, प्रशांत कुमार, संजय नेगी, प्रभा केडीआर, खेतेश Mansuria, Vicky, Rajesh Kumar, rock star Amit, Muskan Haroon Sheikh, Suraj Upadhyay, Hafsa Lashkar, Dhruv Vajpayee और अतीक खान। इतने लोगों ने कमेंट और आंसर दोनों दिए हैं। अब बात करते हैं आज के प्रश्नों की। तो हाल ही में भारत ने नेगेव लाइट मशीन गन किस देश से लिया है? इजराइल, अमेरिका, ईरान या फ्रांस? नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चुनाव आयोग ने किस नाम का digital voter ID card launch किया है? ईसीआईपी, ईपीआईसी या ईईपीआईसी या ईईसीआई? तीसरा क्वेश्चन है, गणतंत्र दिवस 2021 के दौरान प्रदर्शित हुई सभी झांकी में प्रथम पुरस्कार किस राज्य की झांकी को मिला है? त्रिपुरा की, उत्तर प्रदेश की, उत्तराखंड या कर्नाटक की?
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अमेरिका ने किन दो देशों के हथियारों की बिक्री पर रोक लगा दी है? संयुक्त अरब अमीरात और यमन, संयुक्त अरब अमीरात और ओमान, या सऊदी अरब और कुवैत, या सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया स्थित लोवी इंस्टीट्यूट द्वारा जारी किए गए नए कोरोना वायरस प्रदर्शन सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान है? छिहत्तरवें स्थान पर है, छियासीवें पर है, या छियानवें पे है, या सत्तानवे, यानी 76, 86, 96 या 97। टोटल 98 थे, जिसमें अंतिम रैंक जो है वह ब्राजील की है। अब बढ़ते हैं कजाकिस्तान गणराज्य में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अजीत विनायक गुप्ते, शुभदर्शनी त्रिपाठी, अखंड प्रताप सिंह या आलोक सिंह को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 5G live प्रदर्शन करने वाली देश की पहली दूरसंचार कंपनी कौन बन गई है? भारती एयरटेल, टाटा इंडिकॉम, रिलायंस या वोडाफोन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य को भारत निर्वाचन आयोग द्वारा सर्वश्रेष्ठ राष्ट्रीय सर्वश्रेष्ठ चुनावी अभ्यास पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया है? मेघालय, मिजोरम, बिहार या झारखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2022 में महिला एशिया कप फुटबॉल की मेजबानी कौन सा देश करेगा? कतर, भारत, जापान या दक्षिण कोरिया। और दोस्तों अंतिम प्रश्न है, गणतंत्र भारत का, स्वतंत्र नहीं, गणतंत्र भारत का पहला बजट 28 फरवरी 1950 को किसने पेश किया था? जॉन मथाई, आर षणमुगम चेट्टी या आर वेंकटरमन या मोरारजी देसाई। इन दसों प्रश्नों के उत्तर आप लोग शीघ्र दीजिएगा। आशा करता हूं कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा और दोस्तों अच्छा लगे तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you दोस्तों।